Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस प्रकार से काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि इस बार एम्स का जो मिनिमम मार्क्स का क्राइटेरिया है वो नीट की तरह होगा या फिर पिछली बार 2020 की तरह ही होगा। तो इस विषय पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों, नीट की एग्जाम के लिए minimum marks UR and EWS के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में aggregate 50 percent, S C S T P W D candidate के लिए 40 परसेंट होना चाहिए और फिजिक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश, बायोलॉजी में इंडिविजुअली पास होना चाहिए। अभी 2020 से एम्स और जिपमर में भी एडमिशन नीट स्कोर पर होना शुरू हो चुका है। 2020 में जिपमर में एडमिशन के लिए तो मिनिमम मार्क्स की कंडीशन नीट के मिनिमम मार्क्स की कंडीशन के सेम ही थी, मगर एम्स में मिनिमम मार्क्स की रिक्वायरमेंट कुछ इस तरीके से थी। You R O B C के लिए 60 परसेंट, एस सी एस टी के लिए 50 परसेंट और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए 45 percent English, physics, chemistry, biology subject में एग्रीगेट होना चाहिए। अभी NEET 21 का जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी हुआ है, इसमें मिनिमम मार्क्स के लिए लिखा है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स का जो क्राइटेरिया है वो I N आई जैसे एम्स व जिपमर के लिए भी एप्लीकेबल रहेगा। यहाँ I N आई का मतलब है इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस से। तो इसी के नीचे एक नोट लिखा है जिसमें लिखा है कि स्टेट ऑब्लिक इंस्टीट्यूशंस अपना ओन क्राइटेरिया फॉलो कर सकते हैं। अभी इसी को लेकर स्टूडेंट डाउट में हैं कि इस बार एम्स में एडमिशन नीट के मिनिमम मार्क्स पर होगा या फिर AIIMS 2020 की तरह अपना अलग से मिनिमम मार्क्स का क्राइटेरिया फॉलो करेगा। तो बच्चों, मैं आपको बता दूं कि ऐसा ही 2020 के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में लिखा था, उसमें भी सेम लाइन लिखी थी, उसमें लाइक एम्स एंड जिपमर नहीं लिखा था, बाकी सेम टू सेम 2020 के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में भी ऐसा ही लिखा था। तो अभी मैं आपको बता दूं कि इस बार भी एम्स का जो मिनिमम मार्क्स का क्राइटेरिया है वो U R O B C sixty percent, S C S T fifty percent और P W D forty five percent ही रहेगा, क्योंकि जैसे ए एफ एम सी में एडमिशन के लिए अपना अलग से क्राइटेरिया होता है वैसे ही एम्स में भी रहेगा। फिर भी काउंसलिंग के समय अगर कोई इसमें चेंजिंग हुआ तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप अपने स्टडी कंटिन्यू रखें। अभी आपका एम सिर्फ एंड सिर्फ नीट क्रैक करना है, वो भी अच्छे मार्क्स के साथ, ताकि आपका एडमिशन एम्स दिल्ली या फिर मौलाना आज़ाद जैसे इंस्टीट्यूट में हो सके। बाकी अपडेट के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।